विनोद, अब तक हमने FPO के व्यवसाय के विकास के लिए आवश्यक मानव और भौतिक संसाधनों के बारे में विस्तार से समझा। वर्तमान सत्र में हम FPO के व्यवसाय, कारोबार के लिए आवश्यक वित्तीय संसाधनों पर और गहरी समझ बनाने की कोशिश करेंगे।
यह अद्भुत होगा। यह बहुत महत्वपूर्ण विषय है और इसके लिए मैं अपने एफपीओ की वित्तीय योजना के लिए इसे सीखना चाहूँगा।
बहुत बढ़िया विनोद। चलो तो इस बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि FPO को वित्तीय संसाधनों की क्या आवश्यकता होती है और क्यों होती है?
सरला जी, जहाँ तक मुझे पता है एफपीओ को दोहरे उद्देश्यों या प्रयोजनों के लिए वित्तीय संसाधनों की आवश्यकता होती है। पहला, भूमि, भवन, मशीनरी जैसी लंबी अवधि की परिसंपत्तियों में निवेश करने की आवश्यकता होती है और दूसरा, नियमित दैनिक व्यावसायिक गतिविधियों के संचालन के लिए धन की आवश्यकता, जिसमें शामिल है कच्चा माल खरीदना, मरम्मत और रखरखाव, कर्मचारियों का वेतन, किराया, बिजली आदि।
विनोद, अनुभव बताते हैं कि FPO के पास उपलब्ध वित्तीय संसाधन उसके व्यवसाय का आकार और विकास का निर्धारण करते हैं। इसलिए वित्तीय संसाधन की योजना बनाना FPO की व्यावसायिक विकास प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसे हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। वित्तीय योजना यह निश्चित निर्धारित करने का कार्य है कि एक व्यवसाय अपने रणनीतिक लक्ष्यों और उद्देश्यों को कैसे प्राप्त करेगा। आमतौर पर एक FPO अपना विजन और उद्देश्यों को निर्धारित किए जाने के तुरंत बाद एक वित्तीय योजना बनाती है। वित्तीय योजना में विभिन्न उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक प्रत्येक गतिविधियों, संसाधनों, उपकरणों और सामग्रियों के साथ-साथ इसमें शामिल समय सीमा का भी वर्णन किया गया है।
ओह, मुझे लगता है कि वित्तीय योजना एफपीओ के व्यवसाय के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्या आप मुझे समझा सकती हैं कि एफपीओ के लिए किस तरह के वित्तीय संसाधनों की ज़रूरत होती है?
यहाँ हम देख सकते हैं कि FPO के लिए पूंजी की आवश्यकता दो प्रकार के कार्यों को संपन्न करने के लिए होती है। पहला, वह पूंजी जिसकी आवश्यकता एक बार होती है और FPO के व्यवसाय के घटने बढ़ने के साथ उसकी मात्रा पर कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे हम स्थिर पूंजी या लागत कहते हैं। यह लागत स्थिर प्रकृति की होती है। दूसरा, ऐसी पूंजी जो नियमित रूप से आवश्यक होती है और व्यापार घटने बढ़ने के साथ उसकी मांग भी बदलती है, उसे कार्यशील पूंजी कहा जाता है। यह लागत परिवर्तनशील प्रकृति की होती है।
यह बहुत उपयोगी है। सरला जी, क्या आप इसे और अधिक विस्तार से समझा सकती हैं?
जरूर विनोद, सबसे पहले हम एफपीओ के संदर्भ में स्थिर पूंजी की अवधारणा को समझते हैं। जैसा कि हमने पहले चर्चा की है, व्यवसाय की योजना बनाने और चलाने के लिए एफपीओ को भूमि, भवन, मशीनरी आदि जैसी परिसंपत्तियों की आवश्यकता होती है। स्थिर पूंजी का उपयोग इन भौतिक बुनियादी फ़िज़िकल इंफ्रास्ट्रक्चर सुविधाओं को विकसित करने या बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, जो एफपीओ के लिए अचल संपत्तियाँ बन जाती हैं। ये अचल संपत्तियाँ दीर्घकालिक उपयोग के लिए होती हैं और इन्हें जल्द से जल्द नकदी में परिवर्तित नहीं किया जा सकता। अचल संपत्तियों के मूल्य में समय के साथ कमी देखने को मिलती है, जिसे हम मूल्यह्रास या अवमूल्यन कहते हैं। विनोद, अब हम एफपीओ के लिए स्थिर पूंजी की आवश्यकता का आकलन करने के तरीके खोजेंगे। एफपीसी के लिए स्थिर पूंजी की आवश्यकता का आकलन कैसे करें? इसके लिए हम फिर से समर्थ किसान उत्पादक कंपनी लिमिटेड का उदाहरण लेंगे, जो तीन कृषि व्यवसायों अर्थात इनपुट आपूर्ति, बीज उत्पादन और कृषि उपज व्यापार में लगी हुई है। तो चलिए इस तालिका में सभी अचल संपत्तियों और उनके आर्थिक मूल्य को रखते हैं। इसमें हमें समर्थ एफपीओ के कारोबार के लिए पूंजी की आवश्यकता का अनुमान मिलता है।
सरला जी, आपने स्थिर पूंजी की अवधारणा और एफपीओ व्यवसाय के लिए इसकी अनुमान प्रक्रिया को बहुत अच्छी तरह से समझाया है। इसी प्रकार कृपया कार्यशील पूंजी के बारे में बताइए।
सरल शब्दों में मैं कहूँगी कि कार्यशील पूंजी एफपीओ के दिन प्रतिदिन के संचालन की दिशा में खर्चों को पूरा करने के लिए आवश्यक निधि है। कार्यशील पूंजी का उपयोग कृषि आदानों जैसे कि बीज, उर्वरक और कीटनाशकों आदि कच्चे माल की खरीद के लिए किया जा सकता है। इसके अलावा श्रम खर्च, प्रोसेसिंग, पैकेजिंग, परिवहन, कार्यालय और गोदाम का किराया, बिजली स्टाफ सैलरी, कानूनी खर्च, प्रशिक्षण लागत आदि को पूरा करने के लिए किया गया खर्च भी कार्यशील पूंजी के अंतर्गत आता है। विनोद, कार्यशील पूंजी के भीतर शुद्ध कार्यशील पूंजी भी है, जिसे हम वर्तमान परिसंपत्तियों और वर्तमान देनदारियों के बीच अंतर के रूप में परिभाषित करते हैं। शुद्ध कार्यशील पूंजी बराबर वर्तमान संपत्ति इज इक्वल टू वर्तमान देनदारियाँ। यहाँ हम वर्तमान संपत्ति और देयता के बारे में और गहराई से समझने की कोशिश करते हैं, जैसे कि कई कारक एफपीओ के व्यवसाय के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता को प्रभावित करते हैं। वर्तमान देनदारियाँ, ये एफपीओ के ऋण या दायित्व जो एक वर्ष के भीतर या सामान्य परिचालन चक्र के भीतर दिए हैं,
सरला जी, ऐसा लगता है कि एफपीओ के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता इसके अपने व्यावसायिक चक्र के आधार पर समय समय पर बदलती रहती है। क्या आप मुझे समझा सकती हैं कि कार्यशील पूंजी की आवश्यकता को निर्धारित करने वाले कारक क्या-क्या होते हैं?
बहुत अच्छा प्रश्न किया विनोद। कार्यशील पूंजी के बारे में समझने के लिए ये महत्वपूर्ण पहलू है। ऐसे कई कारक हैं जो एफपीओ के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता का निर्धारण करते हैं। उनमें से कुछ हैं कृषि व्यवसाय की प्रकृति और आकार, व्यवसाय संचालन चक्र, मौसमी उतार चढ़ाव, उत्पादन नीति, ऋण नीति, क्रेडिट पॉलिसी, ऋण की उपलब्धता, व्यवसाय की विकास और विस्तार योजना और आवश्यक संसाधनों के मूल्य में परिवर्तन।
सरला जी, मैं देख सकता हूँ कि यहाँ बहुत सारे कारक हैं जो एफपीओ व्यवसाय के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता को प्रभावित कर रहे हैं। क्या आप मुझे विस्तार से बता सकती हैं कि कार्यशील पूंजी की आवश्यकता का अनुमान कैसे लगाया जाता है?
ठीक है विनोद, अब हम समर्थ एफपीओ की कार्यशील पूंजी की जरूरत का अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं। ये तालिका हमें एफपीओ की विभिन्न गतिविधियों के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता के बारे में जानकारी देती है। विनोद, आपको इस उदाहरण से क्या सीख मिली? क्या आप ये पता लगा सकते हैं कि विभिन्न गतिविधियों के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता का अनुमान कैसे लगाया जाता है?
हाँ सरला जी, मैंने इस उदाहरण से एफपीओ के व्यवसाय के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता का अनुमान लगाना सीखा और मैं इस टेम्पलेट का उपयोग कर अपने एफपीओ के लिए भी कार्यशील पूंजी की आवश्यकता का अनुमान लगा सकता हूँ।
बहुत बढ़िया विनोद, अब हम चर्चाओं को साथ आगे बढ़ाते हैं। हमने अब तक स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी की अवधारणा को समझा। आइए अब हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि इन दो प्रकार की पूंजियों या लागतों के बीच मुख्य अंतर क्या-क्या है। पहला, स्थायी पूंजी का निवेश लंबी अवधि की परिसंपत्तियों में किया जाता है। कार्यशील पूंजी को मौजूदा परिसंपत्तियों में निवेश किया जाता है। दूसरा, व्यवसाय शुरू होने से पहले स्थायी पूंजी की आवश्यकता होती है। व्यवसाय शुरू होने के बाद कार्यशील पूंजी की आवश्यकता होती है। तीसरा, स्थायी पूंजी एक लंबी अवधि के लिए व्यवसाय में कार्य करती है। कार्यशील पूंजी एक छोटी अवधि के लिए व्यवसाय में कार्य करती है। चौथा, स्थायी पूंजी का उपयोग व्यवसाय के लिए रणनीतिक स्वरूप का होता है। कार्यशील पूंजी का उपयोग चालू कार्य के सुचारू संचालन का होता है। स्थायी और कार्यशील पूंजी की अवधारणा को समझने के बाद विनोद, क्या आप सत्र की प्रमुख शिक्षा को संक्षेप में दोहरा सकते हैं?
हाँ सरला जी, जरूर। मैं यह संक्षेप में बताने की कोशिश करता हूँ। पहला, एफपीओ के कामकाज में स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी की महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
दूसरा, स्थायी पूंजी व्यवसाय चलाने के लिए स्थायी संपत्ति बनाती है, जबकि कार्यशील पूंजी एफपीओ के दिन प्रतिदिन के व्यवसाय संचालन के लिए आवश्यक है। तीसरा, कार्यशील पूंजी का उचित प्रबंधन एफपीओ के व्यवसाय के सुचारू संचालन को सुनिश्चित करता है।